नमस्ते, जय धन्वंतरी। फिर से एक बार आपका स्वागत है संस्कृति आर्य गुरुकुलम में। अभी बहुत लोगों के फ़ोन आने पर, बहुत लोगों के रिक्वेस्ट पर, बहुत लोगों की विनंती पर अभी संस्कृति आर्य गुरुकुलम एक जंगम रीत से गुरुकुल की स्थापना करना चाहता है। उसमें बहुत लोगों का साथ सहकार लेकर हम आगे बढ़ना चाहते हैं, आगे बढ़ते रहते हैं। तो एक आपको खुशी होगी कि संस्कृति आर्य गुरुकुलम, godhuli परिवार और krishnayan गौ गौशाला के संयुक्त उपक्रम में अभी एक summer camp, जहां पर गर्मियों की छुट्टियों में आप गुरुकुल शिक्षा का एक अनुभव पा सके, इसका आयोजन अभी किया है। तारीख है एक तारीख से एक जून से पाँच जून 2019, मतलब इसी साल अगले महीने में, मतलब जून के महीने में एक जून से पाँच जून तक हरिद्वार में ही, rishikesh की पावन भूमि में, ऐसी पावन भूमि में हम लोग गुरुकुल शिक्षा व्यवस्था को पुनर्स्थापित करने के लिए एक और मजबूत कदम उठा रहे हैं और स्थिर कर रहे हैं उसको। तो वहाँ क्या-क्या होगा, तो वहाँ एक डेमो होगा कि आचार्य कैसा होना चाहिए। तो एक तो आचार्य निर्माण का एक कक्ष लगेगा, एक वर्ग होगा। दूसरा वर्ग जो summer camp टाइप है वो भी लगेगा कि बच्चों अपने माता-पिताओं के साथ उस समय रहे और एक दिव्य अनुभूति करे कि माता-पिता के साथ कैसे रहना है वो बच्चे सीखे, और माता-पिता बच्चों के साथ कैसा रहना है वो सीखे। तो वो दोनों परस्पर में मिलकर परस्परम भावयन्तः श्रेयः परमवाप्स्यथः, इस तरह से दोनों एक दूसरे से मिले, एक दूसरे से नज़दीक आए, ताकि भारत की भावी पीढ़ी अपने माता-पिता को न भूले और माता-पिता अपने बच्चों को संस्कार देना न भूले। ये एक उद्देश्य रखकर ये तीनों संस्था ने मिलकर ये कार्यक्रम का आयोजन किया है। उसमें आप आइए, उसमें क्या-क्या विषय होंगे वो यदि आप पूछेंगे तो बालकों की कहानियाँ कैसे की जाती है, बालकों के संस्कार कैसे दिए जाते हैं, संस्कार की क्या आवश्यकता है, बाल मनोविज्ञान क्या होता है, गुरुकुल शिक्षण की शुरुआत कहाँ से करें, हमको आचार्य बनना है तो क्या करें, गुरुकुल शिक्षा पद्धति का क्या महत्व है, क्या घर पे भी हम बच्चों को पढ़ा सकते हैं होम स्कूलिंग के द्वारा, क्या आयाम है उसके। अच्छा, कोई बाल गुरुकुलम करना चाहता है, kids के बारे में कोई कोई छोटा सा गुरुकुल करना चाहता है जिसको हम वैदिक प्ले होम कहते हैं, तो वैदिक प्ले होम के बारे में सारी जानकारियाँ दी जाएगी, बाल मनोविज्ञान के बारे में सारी जानकारियाँ दी जाएगी, स्टोरीज कैसे बतानी है वो बात की जाएगी। ऐसे बहुत सारे आयाम उसमें दिए जाएंगे। तो ये आप वहाँ पर आकर बच्चों के साथ एक तीन दिन बिताइए, पाँच दिन बिताइए और अद्भुत एक अनुभव होगा। तो एक से पाँच तारीख तक आपको आना रहेगा। उसका शुल्क बहुत ही कम रखा गया है जो फॉर्म पे अंकित है और वो केवल रहने भोजन का थोड़ा बहुत है और कोई इसमें फ़ीस वगैरह नहीं है। और एक दिव्य अनुभूति के लिए, एक gurukul शिक्षा पद्धति का अनुभव लेने के लिए, अपने बच्चों में संस्कार के लिए हम केवल ये पाँच दिन देंगे तो ये पाँच दिन आपके जीवन के बहुत ही यादगार बनेंगे। बहुत आप इनको याद करेंगे कि ये एक हमने भी ऐसे ही एक शिविर का अनुभव पाया था जो वास्तव में इक्कीसवीं सदी में एक प्राचीन gurukul की अनुभूति के स्वरूप होगा। तो हरिद्वार rishikesh की पावन भूमि पर, गंगा के किनारे, पावन गंगा के तट पर, आचार्यों के, अनेक आचार्यों के सानिध्य में ज्ञान की एक गंगा तो स्थूल रूप है, इसका हम लाभ लेंगे स्नान का, और एक ज्ञान की गंगा का जो सबसे बड़ा लाभ बताया है कि जो बार बार नहीं मिलती है, गंगा स्नान तो बार बार भी हो जाता है, लेकिन ज्ञान की गंगा में स्नान करने का किसी को ही मौका कभी ही मिलता है, तो वो हम लेंगे। बच्चों के साथ वहाँ पर आए, सब लोग हिले मिले और एक नया एक संकल्प लेकर वहाँ पर जाए कि हम अपने घर पर, अपने स्थान पर देश के लिए कुछ अवश्य ऐसा करेंगे, ऐसा निश्चित ही एक दृढ़ संकल्प लेकर हम आगे बढ़े, हम जाए। तो इतना कहकर आप लोग सभी आए। यहाँ पर हमारा फॉर्म दिया गया है, तीनों संस्था मिलकर ये कार्य कर रही, जिसका तो मैंने जिक्र कर दिया है। तो ये संस्कृति गुरुकुलम डॉट कॉम के पर से ये फॉर्म जारी होगा, वो फॉर्म भर के आप आए और आप इसमें हिस्सा लें। यही कहकर मैं ये समापन करता हूँ। आगे की जानकारी आगे दिए हुए नंबर पर, वेबसाइट पर उपलब्ध है, तो आप वहाँ पर पूरा करके फॉर्म भर के वहाँ आ सकते हैं। जय धन्वंतरी, जय गुरुदेव।